Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम उस क्वेश्चन का आंसर का पता करेंगे जो सब 11 के स्टूडेंट्स के माइंड में होता है जब वो रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर चैप्टर करते हैं। तो उसमें सबसे बड़ा जो क्वेश्चन हमारे दिमाग में रहता है ना, वो होता है when to open a suspense account. आखिर सस्पेंस अकाउंट खुलना कब है बता दो, सस्पेंस आएगा कि नहीं आएगा नहीं समझ आ रहा। तो आज उसी का सॉल्यूशन बताने वाली हूँ, वो भी एक इजी वे में। तो वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक जरूर करना गाइस, और अगर आप पहली बार मेरे साथ जुड़ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए फॉर न्यू मोर वीडियोस। और गाइस आप अपने डाउट मेरे से पूछ सकते हो इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabita massey, या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। अब गाइस हम लोग सबसे पहले बात करते हैं सस्पेंस अकाउंट आखिर कब खुलेगा। तो इसका कोई भी ऐसा वो नहीं है ब्रह्मांड <laughs> मतलब कहते हैं ना शस्त्र की अब खुलेगा। लॉजिकली है, गलती होगी उसको सुधारना है, अगर सुधारते वक्त सस्पेंस की नीड होगी तो आएगा। लेकिन हमारी गलतियां होती कितनी तरीके की है, गलतियां दो तरीके की होती है गाइस। एक आपने एरर पढ़ा है वन साइडेड एरर, दूसरा पढ़ा two sided error. One sided error किसे कहते हैं? देखो जब भी आप अपनी जर्नल एंट्री पास करते हो, तो जब आप जर्नल एंट्री पास करते हो तो एक अकाउंट अगर डेबिट होता है तो दूसरा अकाउंट आपका क्रेडिट होता है, राइट। सो अगर आपकी गलती सिर्फ एक चीज में हुई है, यानी कि सिर्फ डेबिट में हो गई, क्रेडिट बिल्कुल करेक्ट था, तो हम ऐसे केस में सस्पेंस को यूज करेंगे एंट्री पास करने के लिए। अगर हमारी गलती सिर्फ क्रेडिट में हुई है, डेबिट सही था, डेबिट बिल्कुल सही है, क्रेडिट गलत है, तो भी हम सस्पेंस यूज करेंगे। तो यानी कि अगर गलती दोनों में से किसी एक की है तो सस्पेंस, अगर हस्बैंड वाइफ गलती किसी एक की है तो सस्पेंस आएगा ही आएगा, ठीक है। अभी जैसे देखो क्वेश्चन है परचेज फ्रॉम मोहन, आपने मोहन से खरीदा तो entry purchase from Mohan rupees thousand था, recorded in his account as rupees nine hundred. अब देखो नॉर्मल एंट्री क्या होनी चाहिए थी जब आप मोहन से परचेज करते, तो हमारी एंट्री होनी चाहिए थी परचेज अकाउंट डेबिट थाउजेंड, किससे खरीदा हमने? मोहन से, तो मोहन अकाउंट क्रेडिट होगा थाउजेंड से। होनी एंट्री ये चाहिए थी। गलती क्या हुई? आपने कहा recorded in his account as nine hundred, हमने उसके अकाउंट में नौ, नौ सौ रुपए डाल दिए और परचेज में उन्होंने परचेज के बारे में कुछ नहीं बोला, यानी कि परचेज करेक्टली हुआ है। उन्होंने स्पेसिफाई किया आपको कि उसके अकाउंट में गलती हुई है, यानी कि हमारी गलती सिर्फ क्रेडिट में हुई है मोहन के अकाउंट में, तो हमें अपनी गलती सिर्फ मोहन में ढूंढनी है। अगर वो बोलते कि purchase from Mohan recorded as nine hundred तो मानते कि दोनों में है, लेकिन हिज आ गया तो यानी कि गलती सिर्फ उसके अकाउंट में है। अब इसे रेक्टिफाई कैसे करेंगे गाइस? मोहन कम क्रेडिट हुआ तो कर दो सौ रुपए से क्रेडिट, अगर कम क्रेडिट किया तो सौ रुपए से कर देंगे।
अब भाई डेबिट क्या, क्योंकि हमें तो एंट्री पास करनी है, तो डेबिट क्या करेंगे, डेबिट हम करेंगे सस्पेंस अकाउंट को हंड्रेड से। क्यों? क्योंकि परचेज करेक्ट था, गलती सिर्फ मोहन में थी, परचेज बिल्कुल सही था, तो परचेज को नहीं छेड़ना, ठीक है। तो ये है हमारा वन साइडेड एरर। तो ऐसे केस में हमने परचेज मतलब सस्पेंस ला दिया अपने आप ही। क्यों ला दिया? क्योंकि गलती एक जगह थी और हमें एंट्री पास करनी है, तो एंट्री में डेबिट और क्रेडिट दोनों चीज होनी है। तो मोहन को अगर हम क्रेडिट कर रहे हैं सौ से, तो डेबिट क्या करेंगे, सस्पेंस को, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं गाइस टू साइडेड एरर की ओर। टू साइडेड एरर क्या होता है, जिसमें आप दो एक से ज्यादा अकाउंट में गलती कर देते हो, ठीक है। अब आपने जैसे परचेज किया फ्रॉम मोहन थाउजेंड, ठीक है, जैसे कि परचेज टू मोहन होना चाहिए था थाउजेंड रुपीज। अब यहाँ पर हमारा क्या हुआ, वह रिकॉर्डेड इन सेल बुक, आपने परचेज की जगह एंट्री सेल बुक में रिकॉर्ड कर दी, कोई बात नहीं। आगे वो क्या बोलते हैं, however Mohan's account was correctly credited. Mohan का अकाउंट करेक्टली क्रेडिट हुआ है, बट हमने गलती से सेल में भी एंट्री कर दी। सेल में एंट्री का मतलब होता है टू सेल्स अकाउंट में हमने थाउजेंड रुपीज क्रेडिट कर दिए, यानी कि हमने परचेज में करना भूल गए और परचेज की जगह एंट्री कर दी सेल्स में, जबकि मोहन बिल्कुल करेक्ट पास हो गया, उन्होंने लिखा है however Mohan's account was correctly credited. अब इसे कैसे रेक्टिफाई करेंगे? देखो सबसे पहले परचेज अकाउंट हमारा डेबिट होना चाहिए था, तो हम परचेज को डेबिट करेंगे थाउजेंड से। सेल अकाउंट को हमने गलती से क्रेडिट कर दिया, तो यहाँ पे सेल्स अकाउंट को भी हम डेबिट करेंगे, क्योंकि गलत क्रेडिट किया। अब गलती को सुधारने के लिए अपोजिट क्या करेंगे, डेबिट कर देंगे। अब नीचे ये तो डेबिट की आइटम हो गई दो हजार रुपए। अब क्रेडिट साइड क्या पोस्ट करें, क्योंकि मोहन को पोस्ट नहीं कर सकते, वो तो बिल्कुल सही जगह पर फिट हो रखा है, उसके अकाउंट में बिल्कुल हजार रुपए गए हैं। तो अब हमारे पास जब कुछ भी नहीं है लिखने को, तो हम लिखेंगे सस्पेंस अकाउंट टू थाउजेंड। तो परचेज अकाउंट डेबिट होना चाहिए था, इसलिए हमने करा। सेल को हमने गलती से क्रेडिट कर दिया था, इसलिए हमने डेबिट किया, और रेक्टिफाई करने के लिए क्रेडिट में कुछ नहीं था तो हमने सस्पेंस लेके आए, तो यहाँ पर हमने सस्पेंस वर्ड यूज किया, ठीक है। तो इस तरीके से गाइस सस्पेंस अकाउंट वहां पर आता है जहां पर आपके पास कोई और साधन नहीं होता ठीक करने के लिए। यानी कि अगर ऐसा होता कि भाई इन्होंने हाउएवर मोहन्स अकाउंट वाला लाइन नहीं लिखी होती, तो हमारी एंट्री होती परचेज टू मोहन होनी चाहिए थी। हमने क्या करी, हमने करी मोहन टू सेल्स।
तो ऐसे केस में हमारी परचेज की जगह अगर हमने सेल बुक में रिकॉर्ड कर दी होती एंट्री और मोहन के अकाउंट को इन्होंने जस्टिफाई नहीं किया होता तो परचेज डेबिट होता क्योंकि होना चाहिए था। सेल को गलती से हमने क्रेडिट किया इसलिए उसे डेबिट किया। मोहन क्रेडिट होना चाहिए था जिसे हमने गलती से डेबिट किया, तो ऐसे केस में हम सस्पेंस की जगह मोहन लिख देते विद अमाउंट 2000, क्योंकि क्रेडिट होना चाहिए था 1000 से, बल्कि हमने उसे गलती से डेबिट कर दिया, तो डेबिट को रेक्टिफाई करेंगे और क्रेडिट जो होना चाहिए था तो 1000 प्लस 1000 2000 आएगा। जैसे होता है ना, अगर आप किसी को आपने 10 रुपए देने हैं और आप उससे 10 रुपए ले लेते हो तो अब आपको लौटाने कितने पड़ेंगे, डबल अमाउंट। सेम वे में इसको हमने क्रेडिट करना था 1000 से, बट हमने इसको माइनस कर दिया 1000 से, तो अब हम डबल अमाउंट से उसको रेक्टिफाई करेंगे। तो ऐसे केस में सस्पेंस की नीड नहीं पड़ी। लेकिन जहां पे हमारे एरर में कोई एक तरफा गलती है या दो तरफा गलती थी बट क्रेडिट साइड कुछ नहीं था या डेबिट साइड कुछ नहीं था, तो ऐसे केस में हमें सस्पेंस वर्ड यूज़ करना पड़ता है। अगर गाइज आपको फिर भी कोई दिक्कत होती है किसी भी पर्टिकुलर एंट्री में तो आप मेरे से पूछ सकते हो, मुझे मैसेज कर सकते हो इंस्टाग्राम पर। आई होप आपको ये चीज़ समझ आई होगी। Thank you.